दूसेटी इंडिया परवरी को किसानों और मंत्रियों की बीच जो बैठक होगी उससे पहले किसानों की तरफ से एक बार फिर से आंदोलन की च्वेतावनी दे दी गई है 15-20,000 किसान च्वेक्टर पर चलकर दिल्ली कुछ कर सकते हैं इस बीच आपको बता दे तमाम जो तीन मंत्रियें उन्हें ज समझाने की कोशिश करें जादा इसकी रिहरसल और मार्च भी हो चुके हैं जबकि सौ से जादा बार मिटिंग भी हो चुकी है इस आंदोलन के लिए असामाजिक तत्व इस आंदोलन में शामिल होकर के कानून विवस्था को खराब कर सकते हैं ये खुफिया रिपोर्ट आई है और इसकी एक बड़ जा सकती है इसे लेकर रिपोर्ट में अफवा ना फैलाने और सोशल मीडिया के निगरानी की सला भी दी गई है और इसके साथ साथ दिल्ली के सभी बॉर्डर पर और दिल्ली के अंदर भी सुरक्षा और जादा कड़ी करने की सला दी गई है तो देखे किसान अंदोलन पर खूफिया रिपोर्ट अंदोलन के लिए यहां पर 40 बार रिहरसल हुई है ग्राफिकली आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि खूफिया रिपोर्ट में क्या सामने आया अंदोलन के लिए 40 बार रिहरसल और मार्च हुए है यह जानकारी निक आपको बता दे 500 ट्रेक्टरों के साथ आ सकते हैं किसान यानि कि दिली कुछ कर सकते हैं तमाम तैयारी की जा रही है पंजाब, हर्याना, राजस्तान, उत्रपदेश, केरोल और करनातक से यहां पर किसान आएंगे और लगतार उनकी तरह ते यह भी का जा रहा है कि मोटर साइ कार, मेट्रो, रेल और बस से यह किसान आ सकते हैं, यह रूट उनका हो सकता है, किसान संकटनों की सौस से ज्यादा बार मीटिंग भी इस पूरे मामले को लेकर हुई है, आलंकि केंदे सरकार कह रही है कि तीन मंत्री बेजेंगे चंडिगर में, बाचीतों की कानून विवस खूफिया रेपोर्ट सामने आए, कि असमाजिक तत्व जो इंसा भी फैला सकते हैं, तैयारी पूरी की जाते हैं और बड़ी खबर आ रही है, दिल्ली के कई इलाकों और सीमाओं पर किसानों की प्रदेशन को देखते हुए पूलिस ने धारा 144 लगा दिये, जिस तरह की खूफिया रेपोर्ट आई है, कि असमाजिक तत्व इन किसान आंदलों के आड़ में बड़ी इंसक्वारदात कर सक और इसके लारट किया गया है, और इसलिए अब एतियातन दिल्ली पुलिस ने धारा 144 लगा दिये, खास तोर पर सीमाओरती इलाकों में और उन खास जगों पर जहांपर किसानों के प्रदेशन की आशंका है झाल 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 झाल